Hello friends, good morning. मैं हूं आपका दोस्त राहुल और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel The Study 2.0 पर। दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं 29 January 2024 के 10 मोस्ट इम्पोर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर देना है। और दोस्तों, लास्ट में आपके लिए कुछ रिवीजन पॉइंट भी रखे गए हैं, तो ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें, आपको निश्चित पसंद आएगी। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आती है और आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की। क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, आपसे पूछा गया है, हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान कहाँ का शुभारंभ किसने किया है? तो हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान का जो शुभारंभ किया है वो किया है जगदीप धनखड़ ने। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। यहाँ पर देख पा रहे हैं जगदीप धनखड़, तो इन्होंने हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान का शुभारंभ किया है। आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं उपराष्ट्रपति जो जगदीप धनखड़ हैं, इन्होंने गणतंत्र दिवस के रूप में 75 वर्ष के पूरे होने पर नई दिल्ली में हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान का शुरू किया है, मतलब शुभारंभ किया है। और इसका जो विषय रखा गया है वो रखा है सबको न्याय हर घर न्याय, नव भारत नव संकल्प और विधि जागृति अभियान, तो इसका विषय है। और इस कार्यक्रम में दिशा उपलब्धि पुस्तिका को भी लॉन्च किया गया है और कानूनी सेवाओं का दायरा बढ़ाने के लिए न्याय सेतु पहल भी शुरू की गई है। तो याद रखें दोस्तों। आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं हाल ही में लॉन्च हुई प्रमुख योजनाओं के बारे में। पहली योजना है योग्य श्री योजना, ठीक है, योग्य श्री योजना ये पश्चिम बंगाल की योजना है। और आपसे पूछे सशक्त महिला ऋण योजना ये किस राज्य की योजना है, तो यह है हिमाचल प्रदेश राज्य की। आपसे पूछे रानी दुर्गावती श्री अन्न प्रोत्साहन योजना किस राज्य की है, तो ये है मध्य प्रदेश राज्य की। आपसे पूछे महालक्ष्मी योजना किस राज्य की है, तो ये तेलंगाना राज्य की है। अबुआ आवास योजना आपसे पूछे तो ये झारखंड की योजना है। और गृह लक्ष्मी योजना ये है कर्नाटक की योजना। आपसे पूछे सबल योजना तो ये है हिमाचल प्रदेश की योजना। अगर आपसे पूछे कि मिशन शक्ति स्कूटर योजना, तो ये जो योजना है मेरे प्यारे दोस्तों ये है उड़ीसा राज्य की योजनाएं। तो ये कुछ प्रमुख योजनाएं हैं, आप इनका रिवीजन जरूर कर लेंगे। आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो की। लेकिन दोस्तों इससे पहले यदि आपको वीडियो पसंद आ रही है तो सभी लोग, जितने भी लोग देख रहे हैं, सभी लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। और आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलता रहे। दोस्तों अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो की। क्वेश्चन नंबर हमारा दो है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस जो है वो प्रतिवर्ष 25 जनवरी को मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। आइए दोस्तों जानते हैं इसके बारे में। 25 जनवरी को जो भारत में प्रतिवर्ष राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है और 25 जनवरी 1950 को चुनाव आयोग की स्थापना हुई थी। इसी दिन को याद करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। तो आपसे पूछे चुनाव आयोग की स्थापना कब हुई थी, तो 25 जनवरी 1950 को चुनाव आयोग की स्थापना होती है। और 2024 की जो चुनाव आयोग की जो थीम है तो वो है हर वोट को गिनना और कोई भी मतदाता पीछे ना छूटे। ये इसकी थीम है 2024 की। और पहली बार यह दिवस जो है वो 2011 में मनाया गया था। तो पहली बार कब मनाया गया था दोस्तों, याद रखेंगे 2011 में मनाया गया था। और 2024 में जो मनाया गया है उसकी थीम रखी गई हर वोट को गिनना, कोई भी मतदाता पीछे ना छूटे। और चुनाव आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को की गई थी। इसीलिए इस दिन को याद करने के लिए 25 जनवरी को प्रतिवर्ष चुनाव जो है आयोग दिवस मनाया जाता, मतलब राष्ट्रीय चुनाव दिवस मनाया जाता है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। तो याद रखेंगे। आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं चुनाव आयोग की। भारत का चुनाव आयोग स्थापना सभी को पता होगी, बताया मैंने 25 जनवरी 1950 को जो है इसकी स्थापना होती है। यह देश में लोक जो है या देश में जो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव को जो संचालन करता है वो लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा मिलकर करती हैं। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव का संचालन। ध्यान देना दोस्तों, यह जो चुनाव आयोग है ये अनुच्छेद 324 से तीन सौ उनतालीस।
के अनुच्छेद में चुनाव आयोग का जिक्र किया गया है। वर्तमान में जो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं वो हैं राजीव कुमार और जो अन्य चुनाव आयुक्त हैं वो है अनूप चंद्र पांडे और अरुण गोयल। ये अन्य चुनाव आयुक्त हैं, लेकिन आपसे मुख्य चुनाव आयुक्त पूछे तो ये आप याद रखेंगे राजीव कुमार। मुख्य चुनाव जो आयुक्त होता है उसका जो कार्यकाल होता है वो छः वर्ष का होता है या पैंसठ वर्ष की आयु जो पहले हो वो होता है, तो याद रखेंगे। और मुख्य चुनाव आयुक्त को राष्ट्रपति द्वारा शपथ दिलाया जाता है, तो याद रखेंगे मुख्य चुनाव आयुक्त जो शपथ दिलाता है वो राष्ट्रपति दिलाता है। आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं वर्तमान में अब जो छह राष्ट्रीय पार्टियां हैं, तो चुनाव में जो है वर्तमान में जो अब छह राष्ट्रीय पार्टियां बची हैं वो है भारतीय जनता पार्टी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी, ठीक है, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी, आम आदमी पार्टी, बहुजन समाजवादी पार्टी और नेशनल पीपुल्स पार्टी। तो ये छह पार्टियां वर्तमान में हैं। और अभिनेता राजकुमार राव को चुनाव आयोग ने, इंपॉर्टेंट पॉइंट है याद रखेंगे, अभिनेता जो राजकुमार राव हैं इनको चुनाव आयोग ने नेशनल आइकन जो है बनाया है। और इसे जो इससे पहले जो थे वो थे सचिन तेंदुलकर और पंकज त्रिपाठी को भी चुनाव आयोग के द्वारा नेशनल आइकन घोषित किया जा चुका है। तो अभी जो बनाया गया है नेशनल आइकन चुनाव आयोग द्वारा, तो नेशनल आइकन जो बनाया गया है तो याद रखें वो बनाया गया है अभिनेता जो राजकुमार राव हैं इनको बनाया गया है। लेकिन इससे पहले जो थे वो पहले वो थे सचिन तेंदुलकर और पंकज त्रिपाठी, ये भी नेशनल आइकन मतलब बन चुके हैं। अब आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की, जो कि हमारा मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। आपसे पूछा गया है अभ्यास डेजर्ट नाइट किन देशों के बीच आयोजित किया गया है। तो ऑपरेशन जो है अभ्यास जो है डेजर्ट नाइट ये जो है भारत, फ्रांस और यूएई के बीच आयोजित किया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। दोस्तों याद रखेंगे ऑप्शन नंबर डी, ये भारत, फ्रांस और यूएई मिलकर अभ्यास डेजर्ट नाइट का आयोजन करते हैं। आइए दोस्तों अब हम इसके बारे में जानते हैं। भारतीय वायुसेना ने और फ्रांसीसी वायुसेना और इसके बाद संयुक्त अरब अमीरात, इन सेनाओं के साथ मिलकर जो है अभ्यास डेजर्ट नाइट का आयोजन किया जाता है। इस अभ्यास में जो फ्रांस की तरफ से राफेल लड़ाकू विमान और जो है एक मल्टी रोल टैंकर ट्रांसपोर्ट शामिल किया गया है। तो किसकी तरफ से किया गया है? तो ये फ्रांस की तरफ से किया गया है। और यूएई की तरफ से जो किया गया है वो एफ सिक्सटीन किया गया है, ठीक है, इसमें शामिल हुआ है। और भारतीय वायुसेना की तरफ से इसमें एस यू जो है थर्टी और एम के आई मिग ट्वेंटी नाइन और Jaguar and W S C S C जो एक सौ तीस जे को इस अभ्यास में शामिल किया गया है। भारतीय जो सेना है वो 23 जनवरी 2024 को यह अभ्यास अरब सागर के ऊपर आयोजित किया गया है। तो भारतीय सेना द्वारा बता दें कि इस मुख्य उद्देश्य में तीनों देशों की जो वायुसेना है उनके बीच तालमेल और पास जो पारस्परिक जो संबंध है उनको बढ़ाने के लिए ये जो है डेजर्ट नाइट का आयोजन किया जाता है। आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं जो भारत चक्रवात भारत मिस्र के बीच में ये जो अभ्यास है, अभ्यास चक्रवात, ये जो है भारत और मिस्र के बीच में आयोजित किया जाता है। कौन सा? भारत चक, अभ्यास चक्रवात। तो इसके बारे में अभ्यास जो चक्रवात है ये भारत मिस्र संयुक्त रूप से जो अभ्यास चक्रवात ये 22 जनवरी को मिस्र के जो अंसास में ये शुरू हुआ है और ये ग्यारह दिवसीय द्विपक्षीय अभ्यास है। कौन सा? अभ्यास चक्रवात। तो ये ग्यारह दिवसीय द्विपक्षीय अभ्यास है जो कि एक फरवरी तक चलने वाला है। कब तक चलने वाला है? एक फरवरी तक। और यह अभ्यास जो है दोस्तों, ये अभ्यास का जो पहला संस्करण है वो 2023 में भारत में आयोजित किया गया था। तो ये अभ्यास का पहला संस्करण था और ये आपका दूसरा संस्करण है। तो पहला संस्करण जो है 2023 में भारत में आयोजित किया गया था। भारतीय नौसेना के विशेष बल के जो है 25 कर्मी शामिल हैं इसमें अब की बार। तो आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। आपसे पूछा गया है कि केंद्र सरकार ने बहुभाषी शिक्षा के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो इसका जो राइट आंसर है Anuvadini app, option number A इसका राइट आंसर है। अनुवादनी ऐप को केंद्र सरकार ने बहुभाषी शिक्षा के लिए लॉन्च किया है। आइए दोस्तों, अब हम जानते हैं इसके बारे में। शिक्षा में बहुभाषावाद को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट आधारित प्लेटफॉर्म जिसका नाम है अनुवादनी ऐप, इसको केंद्र सरकार ने लॉन्च किया है।
या पहल के तहत विद्यालय और उच्च शिक्षा के अंतर्गत सभी पाठ्यक्रमों के लिए अध्ययन सामग्री संविधान की आठवीं अनुसूची में सम्मिलित जो भारतीय भाषाओं में डिजिटल रूप से उपलब्ध कार्रवाई करेगा, जो कि आठवीं जो आठवीं अनुसूची में जो 22 भाषाएं दी गई हैं उन पर जो है डिजिटल रूप से उपलब्ध कर जो है कराई जाएगी इन भाषाओं पे, 22 भाषाओं पे, तो याद रखेंगे। आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं 2023 के जितने भी ऐप और पोर्टल हैं उनके बारे में चर्चा करते हैं। अगर आपसे पूछे अमर सरकार पोर्टल, तो ये त्रिपुरा सरकार ने शुरू किया है। और जो है श्वास ऐप, ये तमिलनाडु सरकार ने शुरू किया है। सी एम द हैसी पोर्टल, ये मुख्यमंत्री मणिपुर ने शुरू किया है। I start talent connect portal की शुरुआत राजस्थान से होती है। साथी पोर्टल की शुरुआत ये कृषि मंत्रालय द्वारा की जाती है। और आपसे पूछे ए I S app की, ये आयकर विभाग द्वारा ये शुरू किया जाता है। कॉल बिफोर you dig ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा शुरू किया जाता है। और जो जलदूत ऐप है ये ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा शुरू किया जाता है। अब आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत की किस फिल्म को छियानवे ऑस्कर अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया है? तो छियानवे ऑस्कर अवार्ड के लिए किस फिल्म को नॉमिनेट किया गया है? तो ये किया गया है to kill a tiger. Option number C इसका राइट आंसर है। टू किल ए टाइगर को छियानवे ऑस्कर अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया है। आइए दोस्तों जानते हैं सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री फिल्म, फिल्म श्रेणी में जो फीचर फिल्म श्रेणी में भारतीय डॉक्यूमेंट्री जो फिल्म है टू किल ए टाइगर, इसको छियानवे ऑस्कर पुरस्कार के लिए नॉमिनेट किया गया है। तो छियानवे नंबर का ये जो है ऑस्कर अवार्ड है, ठीक है। तो टू किल ए टाइगर को इसमें नॉमिनेट किया गया है। टू ए किल टाइगर के जो निर्देशक हैं दोस्तों वो है निशा पहुजा। तो याद रखेंगे निशा पहुजा का नाम, ये जो है निर्देशक हैं। और छियानवे जो नंबर का जो अकादमी पुरस्कार है ये 10 मार्च को लॉस एंजल के जो डॉल्बी थिएटर में दिए जाएंगे। कहाँ पर? डॉल्बी थिएटर जो कि लॉस एंजल में है और 10 मार्च को दिए जाएंगे। आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं ऑस्कर अवार्ड 2023 के बारे में। 2023 पे जो पंचानबे नंबर का ये संस्करण था, ठीक है, पंचानबे नंबर का, तो इसमें जो सर्वश्रेष्ठ फिल्म थी वो थी everything everywhere all to once. और इसमें जो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री थी वो मिशेल योह थी। और बात करें अभिनेता के, जो अभी सबसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता थे जो पंचानबे ऑस्कर अवार्ड में, वो थे ब्रेंडन फ्रेजर, याद रखेंगे। और बेस्ट जो ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड दिया गया है जो पंचानवे ऑस्कर अवार्ड, ऑस्कर अवार्ड में वो दिया गया है नाटू नाटू को, जो कि आर आर फिल्म के लिए इन्हें दिया गया है। और सर्वश्रेष्ठ जो वृत्त चित्र लघु फिल्म का अवार्ड दिया गया है वो दिया गया है the elephant हुई स्पर्श को, तो याद रखेंगे। और ऑस्कर अवार्ड जो है, ऑस्कर अवार्ड को जो एकेडमी अवार्ड भी कहते हैं, क्या कहते हैं? एकेडमी अवार्ड। और इसकी शुरुआत जो होती है ऑस्कर अवार्ड की, तो वो ये शुरुआत जो होती है वो होती है 16 मई उन्नीस सौ उनतीस को ऑस्कर अवार्ड की शुरुआत होती है। उद्देश्य इसका क्या होता है? होता है मोशन पिक्चर जो इंडस्ट्री की प्रतिभागी कलाओं को सम्मान देना, मतलब इनका जो है उद्देश्य होता है। अब आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2026 में कौन सा शहर स्पेनिश ग्रांड प्रिक्स की मेजबानी करेगा? 2026 में जो स्पेनिश ग्रांड प्रिक्स की मेजबानी करेगा वो करेगा मैड्रिड। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। तो मैड्रिड जो है इसकी मेजबानी 2026 में करने वाला है। दोस्तों 2026 में मैड्रिड इसकी मेजबानी करेगा। और स्पेन जो फार्मूला वन ग्रैंड प्रिक्स के लिए जो है नया मेजबान शहर ये मैड्रिड बनेगा। मैड्रिड जो है 2026 से 2035 तक 10 वर्षों के लिए जो ग्रैंड प्रिक्स फार्मूला वन के लिए नया सर्किट तैयार किया जा रहा है इसके लिए। अब बताते हैं स्पेन, स्पेन के बारे में। स्पेन की राजधानी सभी को पता है मैड्रिड है। और जो यहाँ के सम्राट हैं वो फिलिप जो हैं, फिलिप सिक्स यहाँ के सम्राट हैं। और प्रधानमंत्री जो हैं वो है पेड्रो सांचेज यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। तो याद रखेंगे दोस्तों। अब दोस्तों अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। क्वेश्चन नंबर हमारा सेवन है, नई दिल्ली में कौशल भवन का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो नई दिल्ली में एक कौशल भवन का उद्घाटन किया गया है और जो इस उद्घाटन को किया है उनका नाम है श्रीमती द्रौपदी मुर्मू, जो कि भारत के उपराष्ट्रपति भी हैं ये द्रौपदी मुर्मू, और इन्हीं द्वारा ये जो है कौशल भवन का उद्घाटन किया गया है। तो एक ये आदिवासी महिला राष्ट्रपति हैं श्रीमती द्रौपदी मुर्मू, तो इनके द्वारा जो है नई दिल्ली में कौशल भवन उद्घाटन समारोह का आयोजन किया गया, भवन का आयोजन किया गया है दोस्तों। तो याद रखें 24 जनवरी 2024 को नई दिल्ली में कौशल जो है विकास और उद्यमिता मंत्रालय के नए भवन जिसका नाम है कौशल भवन, इसका उद्घाटन जो है श्रीमती जो द्रौपदी मुर्मू द्वारा किया गया है। कौशल भवन की जो आधारशिला है वो 2019 में रखी गई थी और यह जो है अत्याधुनिक कार्यालय भवन का उद्देश्य जो है कौशल भारत मिशन को बढ़ावा देने के लिए और एक सुरक्षित वातावरण प्रदान करने के लिए इसका जो है उद्देश्य है। आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं हाल ही में निर्मित भवनों का उद्घाटन, कौन-कौन से भवन हाल ही में निर्मित किए गए हैं उनके उद्घाटन के बारे में। ठीक है, 6 जनवरी 2024 को केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने कोलकाता में न्यू टाउन में जो पटसन भवन का उद्घाटन किया है। तो किसने किया है? पीयूष गोयल ने किया है। कहाँ पर किया है? कोलकाता में। किस भवन का? पटसन भवन का उद्घाटन किया है। तो याद रखेंगे 2023 में केंद्रीय जो गृह मंत्री अमित शाह ने नई दिल्ली में लुटियंस जोन में निर्मित जनगण मन भवन का उद्घाटन किया है। तो जनगण मन जो है, जन सॉरी जनगण मन नहीं है, जनगणना भवन, ठीक है, जनगणना भवन का उद्घाटन जो किया है वो किया है केंद्रीय मंत्री अमित शाह द्वारा। जनगणना भवन का उद्घाटन किया गया है। कहाँ पर? नई दिल्ली के लुटियंस जोन में किया गया है। 28 मई 2023 को पीएम जो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा नए संसद भवन का उद्घाटन नई दिल्ली में किया गया है। तो याद रखेंगे इसको भी इम्पोर्टेंट है। कब किया गया है? 28 मई 2023 को। 2023 में नागरिक उड्डयन मंत्री जो है ज्योति राजे सिंधिया ने नई दिल्ली के जो सफदरगंज हवाई अड्डे में उड़ान भवन का उद्घाटन किया है। तो जो सफदरगंज हवाई अड्डा है वहीं पर उड़ान भवन का जो उद्घाटन है वो जो उड्डयन मंत्री ज्योति राजे सिंधिया द्वारा किया गया है। 2023 में केंद्रीय मंत्री जो वित्त मंत्री हैं जो निर्मला सीतारमण जी हैं, इनके द्वारा अगरतला में जीएसटी भवन का उद्घाटन किया गया है। तो कहाँ पर किया गया है? अगरतला में जीएसटी भवन का उद्घाटन किया गया है। किसके द्वारा? श्रीमती निर्मला जो है रमण द्वारा, जो कि भारत की वित्त मंत्री हैं, इनके द्वारा किया गया है। और 2017 में मुंबई में देश के पहले विदेश भवन का उद्घाटन किया गया है। तो कहाँ पर किया गया है? मुंबई में किया गया है। आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। क्वेश्चन नंबर हमारा एट है, ICC men's T twenty player of the year 2023 किसे चुना गया है? तो ICC men's T twenty player of the जो ईयर 2023 चुना गया है वो चुना गया है सूर्य कुमार यादव को। याद रखें, यहाँ पर देख पा रहे हैं सूर्य कुमार यादव को, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है दोस्तों। सूर्य कुमार यादव को ICC men's T twenty player of the year 2023 के लिए चुना गया है।
अब आइए जानते हैं सूर्य कुमार यादव को लगातार दूसरी बार ICC T twenty player of the year चुना गया है। तो लगातार दूसरी बार चुना गया है। साल 2022 के लिए भी सूर्य कुमार यादव को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया था। सूर्य कुमार यादव ने साल 2023 में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में 733 रन बनाए थे। तो कितने रन बनाए थे? 733 run. ICC T twenty team of the year 2023 का कप्तान भी सूर्य कुमार यादव को बनाया गया था। टी ट्वेंटी जो है टीम ऑफ the year 2023 में भारत के जो रवि बिश्नोई हैं और यशस्वी जयवाल, जायसवाल और अर्शदीप सिंह भी शामिल थे। तो कौन-कौन शामिल थे? रवि बिश्नोई, यशस्वी जायसवाल और अर्शदीप सिंह भी इसमें शामिल थे। महिला वर्ग T twenty player of the year 2023 जो है वो वेस्ट इंडीज की जो हेले मैथ्यू है उनको चुना गया है। और जो आईसीसी ओडीआई है टीम ऑफ the year जो है कप्तान इसका जो चुना गया है वो रोहित शर्मा को चुना गया है। और जो ODI team of the year 2023 में भारत के जो शुभमन गिल और विराट कोहली और मोहम्मद सिराज, इसके साथ साथ कुलदीप यादव और मोहम्मद शमी को भी इसमें शामिल किया गया था। तो ये थी कुछ मुख्य बातें, आप ज़रूर इन पे ध्यान देंगे और याद भी रखेंगे थोड़ा। आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, राज्य खनिज मंत्री, जो राज्य खनिज मंत्री हैं इनकी दूसरा जो सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? तो राज्य खनिज मंत्रियों का जो दूसरा सम्मेलन का आयोजन जो किया गया था वो किया गया है भोपाल में। तो ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर है। भोपाल में राज्य खनिज मंत्रियों का दूसरा सम्मेलन का आयोजन भोपाल में किया गया है। आइए दोस्तों बात करते हैं भोपाल में जो कुशाभाऊ ठाकरे के जो सभागार में राज्य खनिज मंत्रियों का दूसरा सम्मेलन आयोजित किया गया है। इस सम्मेलन में 20 राज्यों के जो खनिज मंत्री हैं वो हिस्सा लिया है। 20 राज्यों के खनिज मंत्रियों ने इसमें हिस्सा लिया है। केंद्रीय खनन जो हैं और कोयला और संसदीय कार्य मंत्री जो, जो हैं प्रहलाद जोशी द्वारा इस सम्मेलन की अध्यक्षता की गई है। तो किसके द्वारा की गई है? जो केंद्रीय खनन और कोयला और संसदीय कार्य मंत्री हैं प्रहलाद जोशी, इनके द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई है। इस सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य है खनन क्षेत्र में सुधारों पर चर्चा करना, इसका मुख्य उद्देश्य था। और इस सम्मेलन में जो खनिज ब्लॉक की जो नीलामी में मध्य प्रदेश को प्रथम स्थान प्रदान किया गया है। तो किसको प्रथम स्थान प्राप्त किया गया है? मध्य प्रदेश राज्य को। पहली बार यह सम्मेलन सितंबर दो हज़ार बाईस में हैदराबाद में आयोजित किया गया था। तो हैदराबाद में पहला सम्मेलन इसका आयोजित किया गया था और दूसरा सम्मेलन जो है ये, ये भोपाल में आयोजित किया गया है। तो याद रखेंगे दोस्तों। अब आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं जो राष्ट्रीय प्रमुख राष्ट्रीय सम्मेलन है उनके बारे में चर्चा करते हैं। आपसे अगर पूछे कि विंग्स इंडिया 2024 का सम्मेलन कहाँ पर हुआ तो ये हैदराबाद में हुआ। अगर आपसे पूछे राष्ट्रीय युवा सम्मेलन 2024 कहाँ हुआ तो ये नासिक में हुआ। और विश्व काफ़ी सम्मेलन की बात करें 2023 में हुआ है, ये बेंगलुरु में हुआ है। और अंतर्राष्ट्रीय एरोस्पेस सम्मेलन जो 2023 में हुआ है ये ग्वालियर शहर में हुआ है। पारंपरिक औषधि वैश्विक शिखर सम्मेलन की बात करें तो ये गांधी नगर गुजरात में किया गया है। सेमिकॉन इंडिया 2023 की मेजबानी ये गांधीनगर में की गई है। और राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस 2023 का जो सम्मेलन है वो किया गया है महाबलीपुरम में। और एशिया जो है पेट्रोकेमिकल्स उद्योग सम्मेलन 2023 ये नई दिल्ली में किया गया है। और बता दें कि वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन 2023 की बात करें तो ये नई दिल्ली में किया गया है। तो वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन का आयोजन जो है नई दिल्ली में किया गया है। अब आइए दोस्तों बात करते हैं, आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। आपसे पूछा गया है कि डब्ल्यू एच ओ ने दक्षिण पूर्व एशिया का क्षेत्रीय निदेशक किसे नियुक्त किया है? तो दक्षिणी पूर्व एशिया का जो क्षेत्रीय निदेशक नियुक्त किया गया है वो किया गया है साइमा वाजिद को। तो साइमा वाजिद इसका राइट आंसर है, option number A right answer है। तो याद रखेंगे दोस्तों। आइए दोस्तों अब इनके बारे में बात करते हैं। ये बांग्लादेश की जो साइमा वाजिद हैं, तो कहाँ की हैं? ये जो है बांग्लादेश की हैं साइमा जो है वाजिद। और ये जो है बांग्लादेश की जो प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, इनकी बेटी हैं। तो जो साइमा वाजिद हैं ये शेख हसीना की बेटी हैं और इन्हें ही डब्ल्यू एच ओ दक्षिणी पूर्व एशिया क्षेत्र की क्षेत्रीय निदेशक बनाया गया है। तो याद रखेंगे इन्होंने इस पद के लिए नवंबर 2023 को चुनाव जीता था। तो कब जीता था? नवंबर 2023 में ये ने चुनाव जीता है। तो याद रखें। और ये जो है प्रधानमंत्री जो हैं शेख हसीना, इनकी बेटी हैं। आइए बात करते हैं जो साइमा वाजिद हैं, उन्होंने ऑटिज्म पर बड़े पैमाने पर कार्य किया है। किस पर? ऑटिज्म पर। और वर्तमान में डब्ल्यू एच ओ दक्षिण पूर्व एशियाई क्षेत्र की क्षेत्रीय निदेशक भारत की जो, जो पूनम खेत्रपाल सिंह हैं, इनकी जगह लेंगे। तो याद रखेंगे दोस्तों। अब आइए अब हम बात करते हैं दोस्तों डब्ल्यू एच ओ के बारे में, क्योंकि डब्ल्यू एच ओ आया है तो जानना बहुत ज़रूरी है डब्ल्यू एच ओ के बारे में। तो डब्ल्यू एच ओ के बारे में जानते हैं। इसकी स्थापना जो होती है 7 अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना होती है। मुख्यालय जो इसका है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। महानिदेशक की बात करें तो इसके जो महानिदेशक हैं वो टेड्रोस अदानोम जो हैं इसके महानिदेशक हैं। और 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में भी मनाया जाता है और इसकी जो थीम है इस बार सभी के लिए स्वास्थ्य इसकी थीम रखी गई है। तो दोस्तों याद रखना। आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं दोस्तों हाल ही में की गई महत्वपूर्ण नियुक्तियों के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। भूटान के प्रधानमंत्री जो अभी हाल ही में बनाए गए हैं वो बनाए गए हैं सेरिंग टोबगे, ठीक है, याद रखेंगे इनको। और महाराष्ट्र की जो पहली महिला डीजीपी बनी उनका नाम क्या है? तो रश्मि शुक्ला उनका नाम है, याद रखेंगे। यूरोपीय निवेश बैंक की अध्यक्ष आपसे पूछे तो वो है नादिया कैल्विनो उसकी अध्यक्ष हैं। इंद्रमणि जो पांडे हैं ये बिम्स्टेक के महासचिव बनाए गए हैं। नीला, नीना सिंह जो हैं वो सी आई सब की महानिदेशक बनाई गई हैं। और विदेश मंत्रालय के जो नए प्रवक्ता बने हैं वो रणधीर जायसवाल बने हैं, याद रखेंगे। सेंथिल पांडियन सी जो हैं वो डब्ल्यू टी ओ में भारत के अगले राजदूत बने हैं, ठीक है, होंगे। और समीर कुमार सिन्हा जो हैं वो रक्षा मंत्रालय में महानिदेशक पद पर नियुक्त हैं। कौन नियुक्त हैं? समीर कुमार सिन्हा। तो दोस्तों ये थी इंपॉर्टेंट जानकारी आपके लिए। दोस्तों आइए अब हम कल की क्लास का रिवीजन करते हैं। कल का क्लास है मेरा एल्कोहल से जेट ईंधन तैयार करने की पहली प्रायोगिक परियोजना का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ये पुणे में किया गया है। नेक्स्ट है सऊदी अरब के जाय अवार्ड 2024 से किसे सम्मानित किया गया? तो आलिया भट्ट को सम्मानित किया गया है। ममनी महोत्सव किस केंद्र शासित प्रदेश में मनाया गया? तो ये लद्दाख में मनाया गया। कैलिफोर्निया के दो सरकारी स्कूलों में किस भाषा को विश्व भाषा के रूप में शामिल किया गया? तो हिंदी भाषा को शामिल किया गया है दोस्तों। अब आइए दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन की। भारत नाइजीरिया संयुक्त आयोग की बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो इसकी अध्यक्षता जो की है जयशंकर ने की है। और डेजर्ट फेस्टिवल किस राज्य में आयोजित किया गया? तो ये राजस्थान राज्य में आयोजित किया गया है। पराक्रम दिवस कब मनाया जाता है? तो 23 जनवरी को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा के 78वें सत्र के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बनाए गए हैं सॉरी अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष जो बने हैं और कौन है जो भारत की पाँच दिवसीय की यात्रा पर आए हैं? तो इसका जो राइट आंसर है डेनिस फ्रांसिस। तो ये जो डेनिस फ्रांसिस हैं ये भारत की पाँच दिवसीय यात्रा पर आए हुए हैं। ये अठहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष बनाए गए हैं। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। भारतीय मैराथन धावक मान सिंह ने एशियाई मैराथन चैंपियनशिप 2024 में कौन सा मेडल जीता है? तो इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। किस ग्रुप ने अगले पाँच वर्षों के लिए आईपीएल की टाइटल, टाइटल स्पॉन्सरशिप हासिल की है? जो टाइटल स्पॉन्सरशिप हासिल की वो टाटा ग्रुप ने हासिल की है। तो ये था कल का रिवीजन क्लास। अब आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं स्टैटिक जीके के रिवीजन के बारे में। दोस्तों स्टैटिक जीके का रिवीजन करते हैं। आपसे पूछे मोहिनीअट्टम नृत्य का विकास निम्नलिखित में से किस राज्य में हुआ? तो ये हुआ है केरल राज्य में। राष्ट्रपति पर महाभियोग किसके द्वारा लगाया जाता है? तो ये संसद द्वारा लगाया जाता है। राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद बहत्तर में है। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक कौन है? तो ये है विलियम जोन्स। ठीक है, जो हिस्टोरिका एनिमलियम पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये है अरस्तु। और खालसा पंथ की नींव किस सिख गुरु ने डाली? तो गुरु गोबिंद सिंह ने डाली थी। The economic history of India के लेखक कौन है आपसे पूछे तो ये है रमेश चंद्र दत्त। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में डाक व्यवस्था शुरू करने वाला ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन था? तो यह था लॉर्ड डलहौजी। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण निम्नलिखित विभागों और मंत्रालयों में से किसका संलग्न कार्यालय है? तो यह है संस्कृत मंत्रालय का। तो याद रखेंगे दोस्तों। दोस्तों यह था स्टैटिक जीके का रिवीजन। आइए अब बात करते हैं कल के प्रश्न जो आपसे पूछा गया था। आपसे पूछा गया है केंद्रीय सरकार, केंद्र सरकार ने केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का महानिदेशक या डीजी किसे नियुक्त किया है? तो इसका जो राइट आंसर था option number A right answer था अनीश दयाल सिंह। तो इसका जो राइट आंसर का जवाब दिया है वो दिया है सर्वेश काजी ने। तो याद रखें। अब बात करते हैं आज के क्वेश्चन का। आज का हमारा प्रश्न है आपसे, संगीता कलानिधि पुरस्कार 2023 किसे मिला है? तो इसके जो राइट आंसर का जवाब आप कमेंट सेक्शन में जरूर देंगे। दोस्तों हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें दोस्तों, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलता रहे। और दोस्तों अपने दोस्तों तक इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सभी अपने जितने प्यारे दोस्त हैं, जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप हैं और Instagram, facebook, जितने भी सोशल मीडिया हैं, सभी तक इस वीडियो को शेयर भी करें दोस्तों। और इस वीडियो से संबंधित कोई भी सुझाव आपको देना है तो यहाँ पर कमेंट सेक्शन नीचे दिया गया है, वहाँ पर आप दे सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी को जय हिंद, जय भारत सभी प्यारे दोस्तों को।